क्या आत्मा होती है? आत्मा? किसकी आत्मा? और एक और है, जीवन का उद्दिश से क्या है? आप बस यूहीं बहुत बड़े-बड़े सवाल पूछ रहे हैं, वो भी सवाल के महत्व को समझे भिना. देखे, जब आप पूछते हैं कि क्या आत्मा होती है, तो आप किसी पढ़ाई वाले विशय की बात नहीं कर रहे हैं. आप पूछ रहे हैं कि मैं जो हूँ उसका स्वाभाव क्या है? या आप कह रहे हैं कि मुझे अपने बारे में कुछ नहीं पता है, प्लीज मुझे बताईए. हां? है ना? आप ये बड़ी आसानी से पूछ रहे हैं क्यूंकि आपको अब तक अज्ञानता की पीड़ा ने छुआ नहीं है. ये न जानने की पीड़ा की आप कौन है? इसने चीर के आपके टुकड़े नहीं किये हैं. अगर ये आपको सच में छुजाता की आप बस यहां जी रहे हैं, तमाम तरह की बकवास कर रहे हैं, इस बारे में बिना कुछ भी जाने की आप हैं कौन? ये बहुत पीड़ा दायक होना चाहिए था, है ना? उस तकलीफ ने अभी तक आपको जुआ नहीं है, आप सवाल उगल रहे हैं, पर ये उतने गहरे नहीं उतरे हैं. तो हर रोज आपको खुद को ये याद दिलाना चाहिए, हर सुबह कम से कम दस मिनट इस पर खर्च कीजिए, बस ये देखिए कि आप कितने बड़े बेवकूफ हैं, आपको अपने बारे में कुछ नहीं पता है, पर आप अपने जीवन में हर तरह की बकवास को लेकर बिजी हैं. हर रोज आप बस दस मिनट आप जितनी जादा तीवरता से हो सके, उतनी तीवरता से अपने बारे में अपनी आज्यानता को लेकर याद दिलाईए, और तब धीरे धीरे पीड़ा गहरी उतरने लगेगी, जब पीड़ा इतनी बढ़ जाए कि आप इसे सहन न कर सके, तब जानना दूर की बात नहीं होगी, ये बस एक पल में होगा. ये दो सोल काम के होते हैं, पर वो आत्मा जिसके बारे में वो बात कर रहे हैं, क्या वो किसी काम की है? ये किसी काम की नहीं है, तो इसके बारे में बात मत कीजए. और अगर मैं आपसे कहूँ कि हाँ ये है तो इसका आपके लिए क्या मतलब होगा? अगर मैं कहूँ ये नहीं है तो आपके लिए इसका क्या फाइदा होगा? कुछ भी नहीं, है न? बस एक चीज होगी कि अगली डिनर पार्टी में जब आप जाएंगे तो वहाँ आसपास के लोगों का मनुरंजन कर सकेंगे आत्मा के बारे में बात करके पर जहां तक आपके अस्तित्तों का सवाल है कुछ भी नहीं बदलेगा, ऐसा है की नहीं? कुछ भी नहीं बदलेगा है न? तो अगर आप ये सवाल पूछ रहे हैं तो बुनियादी रूप से आप ये पूछ हैं कि मैं क्या हूँ, मैं कौन हूँ? जब आप यहां हैं, यहां क्या आप जीवित हैं? आप जीवित हैं. जब आप यहां जीवित खड़े हैं, तो ये जानने का क्या तरीका होगा कि आप कौन हैं? क्या ये बिलकुल बेतुका और पागल पर नहीं है कि आपको मुझ से अनों चिकित सक एक दिन कोवलम बीच पर टहल रहे थे। उनमें से एक ने दूसरे को उपर से नीचे तक देखा और बोला, तुम तो ठीक लग रहे हो, मैं कैसा हूँ? यह बिल्कुल वैसे ही बात हुई है ना? आप यहां बैठें, आप जीवित हैं, आपका अस्तित्तु है, और आप मुझसे पूछ रहे हैं कि मैं क्या हूँ? मैं कौन हूँ? क्या यह बेतुका नहीं हुआ? बहुत बेतुका है है ना? बस इतना है कि जादातर लोग इसमें आपके साथ हैं, बस एक ही तसलिए है, जो आपको न जानने की पीड़ा का अनुभव नहीं होने दे रही है आपके पास आसपास लोगों का एक पूरा का पूरा जुन्ड है, जो सभी कह रहे हैं, हाँ, जीने का यही तरीका है बस यही इकलौती चीज है जिसने आपको कुछ आराम दे रखा है मान लीजे, इस धर्ती पर आप एकलौते ऐसे इंसान होते, जिसे यह ना पता होता की वो कौन है, बाकि सबको पता होता जानते हैं न यह आपके लिए कैसा होता हाँ, आप नहीं जानते कि आप कौन है, और आप दुनिया में बिजी हैं, क्या इसका कोई मतलब हुआ, क्या है पागलपने जैसा नहीं मालूम पड़ता हाँ, यह पागलपन है न? पर आराम यह है कि आप एक बहुत बड़े पागलखाने में हैं जहाँ हर कोई आपके जैसा है तो आप की प्रॉबलम यह है, कि अभी आपका अस्तितु हुए किसी दूसरी चीज की तुलना में है आपका अपना कोई अस्तित ही नहीं है, जरा इस पर गौर कीजे अगर अभी आपके पास कोई ऐसी चीज न होती जो सब के पास है सब के पास नाक है, मन लीजे आपके पास नाक ना होती असल में आप बहतर सांस ले पाते हैं न? अगर आपकी नाक हटा ली जाए, तो आपको 22 प्रतिशत जादा ऑक्सिजन मिलेगी आप जादा सेहत मंद होंगे, सब कुछ बहतर होगा पर पता है ना कि आप कितना दुखी होते, क्योंकि बाकी सभी के पास नाक है हाँ या ना या फिर आपके पास कुछ एक्स्ट्रा आ जाता, जो दूसरों के पास ना होता आप तब भी पिड़ित होगे, है ना मान लीजे आपका एक सींग निकल आए आप जानते हैं ये कितना भयानक होता पर अगर हर किसी का सींग होता, तो हम उसे पॉलिश कर रहे होते, सजा रहे होते, है ना आपका बुनियादी अस्तित ही तुलना पर्टिका है, आपका खुद का कोई अस्तित ही नहीं है सब कुछ तुलना पर्टिका है तो इस तरह की तसली के साथ आप अग्यानता की पीडा का अनुभव किये बिना जीते चले जा रहे हैं अगर आप इस पीडा को जानते कि आप खुद को ही नहीं जानते हैं तो बस इस हैसास से कि आपको अपने बारे में कुछ नहीं पता है आपके आंसू निकलाते अगर ये दर्द आपको चीर के अलग करने लग जाए तो जानना दूर नहीं होगा ये बहुत सरल है ये बहुत बहुत सरल है क्योंकि आखिरकार आप जो जानना चाह रहे हैं वो आपके ही भीतर है तो क्या जो आपकी भीतर ही है आपको उस तक पहुँचने से कोई इनसान या कोई चीज रोक सकती है क्या आपको अंदर जाने के लिए पासपोर्ट की जरूत है क्या आपको वीजा की जरूत है भीतर मुढने के लिए जो अंदर है उसे जानने के लिए कि आपको किसी की अनुमती की जरूत है या कोई आपको रोक सकता है क्या दुनिया की कोई भी ताकत आपको रोक सकती है नहीं, तो आपको कौन रोक रहा है आपको कौन रोक सकता है सिर्फ आप खुद और कोई भी नहीं बल्कि आप खुद किसी और की आपको रोकने की एक्षमता नहीं है तो आप खुद को रोक क्यों रहे हैं बस इसलिए क्योंकि आपने अपना पूरा अस्तित्व अपने बाहर बना कर रखा है आपका होना ही दूसरों के साथ तुल्ला करने पर डिका है क्योंकि आपके साथ ऐसा इसलिए हुआ है क्योंकि इंद्रियों की प्रकृती ही ऐसी है क्योंकि जीवन का आपका अनुभव बस इंद्रियों के बोध तक ही सीमित है यही वज़ा है कि क्यों आपका अस्तित्व दूसरों से तुलना पराधारित है, आपने आप पर नहीं, क्योंकि इंद्रियों की प्रकृती ऐसी ही है, अगर मैं इसे छूलूं, तो यह मुझे ठंडा लगता है, यह मुझे ठंडा लग रहा है, इसलिए नहीं क्योंकि यह स्ट दखता हुआ गर्म लगेगा, ऐसा ही होगा ना, तो क्योंकि आपके जीवन का बुनियादी अनुभव इंद्रियों तक ही सीमित है, इसलिए हर चीज तुलना में है, तो आपका यहां होना ही तुलना की वज़े से हो गया है, अगर इसे बदलना है, तो फिलोसफी और कुछ बदल जाएगा, जब हमने आपको शांभवी में दिक्षित किया था, अगर आपने खुद को प्रक्रिया को सौंप दिया होता, तो यह आसानी से आपको इंद्रियों के बोध से परे ले जा सकता था, आप मेंसे कई लोग ऐसे पलों में गये होंगे, जहां आप इंद अगर आप स्वर्ग में भी चले जाएं, तब भी आप सिर्फ डरेंगे ही क्योंकि यह कुछ ऐसा है जो आपको नहीं पता है, आपने खुद को ऐसा ढाल रखा है, लेकिन अगर आप इसे होने दें, तो आप देखेंगे कि आप एक ऐसे आयाम कानुभव करने लगेंगे जो इंद्रियों के बोध से परे है, केवल तभी जब आपके जीवन कानुभव इंद्रियों के बोध से परे जाता है, तभी आपके जीवन कानुभव संपून होता है, ना कि किसी की तुलना पर आधरित, तब आपके जीवन कानुभव भौतिकता की सीमाओं से परे चला गया ह तब आपने ऐसा वातावरन बना लिया है ये जानने के लिए कि आप आखिर हैं कौन और अच्छा होगा कि आप ये जान जाएं कि आप हैं कौन नहीं तो आप चाहें जो करें उसका कोई महत्व नहीं है झाल झाल झाल